नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरबेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों कि आप इस बात को जानते हो कि पूरे संसार में पूरे दुनिया में सेव इतना अधिक क्यों भीकता है और इसे लोग क्यों खाते हैं क्यों पसंद करते हैं तो दोस्तों अगर नहीं जानते हो तो जाहिर सी बात है आप जान लीजिए क्योंकि सेव एक तरह से बहुत सारे विटामिन तक उसे भरा हुआ है एक तरह से माना जाए तो यह एक एंटिबेटिक मेडिसीन है दवाई है दोस्तों सेव की सेवन से हमारे सरीर का ब्लड बढ़ता है, रक्त बढ़ता है, खून बढ़ता है, सेव की सेवन से सरीर का बल बढ़ता है, पेट का एसीडीटी, गैस दूर होता है, पाचन किरिया मजबूत होता है, भूग बढ़ता है, सेव की सेवन से केल्सियम बढ़ता है दोस्तो इस सेव के सेवन से दात मजबूत होता है आँख मजबूत होता है अगर किसी के बाल जड़ता हो तो वह सेव के सेवन करे लगातार दो तीन महीने तक उसके बाल का जड़ना रूप जाएगा और अगर किसी का दात कम जोर हो दात में पहरिया रोग हो तो वह सेव का सेवन करे तो उसके दातों का रोग नश्ट हो जाए पहरिया रोग भी ठीक हो जाएगा इतना फाइदे मंद होता है दोस्तों यह सेव दोस्तों अगर कोई खुण कमी से जूज रहा है तो वह प्रती दिन लगातार कम से कम एक या दो सेव का सेवन करे तो उसके सरीर में भरपूर खुण का मात्रा बढ़ जाएगा दोस्तों जिस तरह से या सेव लाल-लाल दिखाई देता है इसके सेवन करने वाले का गाल भी लाल-लाल हो जाता है दोस्तों या सेव को ऐसा वैसा फल नहीं है या दुनिया में सबसे एक नंबर का फल है अवल नंबर का फल है दोस्तों सेव ऐसा फल है जिसे दुनिया का हर इंसान पसंद करता है खाता है लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो पैसों की कमी को वज़े सेव का सेवन नहीं कर पाते हैं लेकिन हाँ दोस्तों अगर सेव का सेवन हमेशा किया जाए रेगुलर किया जाए तो सेव के सेवन से हमारे सरीर में किसी भी परकार का कोई भी बिमारी घुस नहीं पाएगा यहनी हमें कोई भी बिमारी हो नहीं पाएगा अगर हम प्रती दिन सेव का सेवन करते हैं और साथ में दूद पीते हैं तो दोस्तों ऐसे तो सेव को मुरब्बा बना कर भी सेवन किया जाता है सेव का जूस भी पिया जाता है अगर किसी को बार बार खाना हजम नहीं होता हो बार बार लेट्रिंग लगता हो कुछ भी खाते ही पेट में दर्द होता हो तो वह सेव का मुरब्बा प्रती दिन सेवन करें तो उसके पेट के अंदर होने वाले सभी वीमारी नैश्ट हो जाएं इतना फायदेमंद होता है सेव का मुरब्बा और हाँ दोस्तों अगर किसी पेट में CDT गैस है या ब्लड पे दोस्तों अगर किसी का आखम रतवनी रोग हो और साम होने के बाद उसे दिखाई न देता हो तो वह प्रती दिन सेव का सेवन करें एक महीना तक उसके आखम होने वाला रतवनी रोग बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा इतना फायदेमंद होता है सेव और हाँ दोस्तों अगर सेवक सेवन आप हमेशा करते हैं तो आपके आखम होने वाला मोतिया बिंद रोग हो ही नहीं पाएगा दोस्तों या सेवक सेवन लगातार करें साल दो साल तक तो उसके सारे सारे पूरुस रोग ठीक हो जाएगे इतना फायदेमंद होता है दोस्तों या सेव इसलिए नहीं से लोग दुनिया में खाते हैं और फलों में सबसे महंगा बिखता है या सेव दोस्तों ऐसा नहीं कि या सेव सिरी पूर्षों के लिए ही फायदेमंद होता है या सेव जितना पूर्षों के लिए फायदेमंद ह इस्तिरियों के लिए भी फाइदेमंद है और गुड़ापों के लिए भी फाइदेमंद है अगर गुड़ापा इनसान regular सेवन करे सेव का तो गुड़ापे में होने वाले सारे कमजोरी दूर हो जाएंगे उसे बहुत सारे परिशानियों से मुक्ती मिलेगा इतना फाइदे मंद होता है दोस्तो या सेव दोस्तो सेव के कई पर जाती होते हैं और स्वाद में सेव खटा भी होता है मीठा भी होता है दोस्तो सेव खाने में कुछ सेव कड़क भी होते हैं और कुछ सेव जो है बिल्कुल नरम होते हैं भसबसा होते हैं जो भसबसा सेव होते हैं वह सिरिव मीठे होते हैं और जो कड़क सेव होते हैं वह खटा और मीठा दोनों मिक्स होते हैं तो दोस्तों, सेव तो आप सभी लोग जानते हो, लेकिन आप खाते नहीं हो। अगर आप प्रती दिन सेव का सेवन करते हैं तो आप कभी जल्दी बीमारी नहीं पढ़ेंगे, इतना फायदे मन्द होता है, इतना ताकतवर होता है दोस्तों, यह सेव तो दोस्तों एक तरह से अगर माना जाए अगर हम सेव का सेवन हमेशा करते हैं तो हमारे सरीर में किसी भी परकार का कोई बीमारी कोई रोग घूसरी नहीं पाएगा इतना फाइदे मंद होता है सेव या सेव बोडी का इम्यूटी पाउर को बढ़ाता है यानि रोगों से कीजिए नमस्कार दोस्तों पाली आइरवेदिक